वो विपक्ष जिसने भारत के सम्विधान का गला घोटने का अधर्म करा, जिसने इस देश के लोकतंत्र की हत्या करने का अधर्म करा, वो विपक्ष जिसके गटबंधन के सदस्य आज भी दिल्ली में एक constitutional crisis create करते हैं, क्योंकि वो अपनी जिद पे अड़े हुए हैं कि वो अपनी सरकार जेल से चलाएंगे, क्यों? क्योंकि वो सक्ता के मुह में मदमस्त हैं और दिल्ली उनके इस मुह से तरस्त है, अध्यक्ष जी बड़ी अजीब बात है, दिल्ली आज पानी के लिए तरस रही थी, एक हो गई, तो पानी से तरस्त हो गई, लेकिन ऐसा लगता है कि विपक्षी गड़बंदन में या आम आदमी पार्टी में एक आपातकाल और एक आकाल पड़ा हुए है, कंपिटेंस का और टैलेंट का, और इसी लिए मानिने मुख्यमंत्री अर्विंद केज्रिवाल जी, मु पूछना चाहती है, ऐसा विपक्ष, जो पॉलिसी पर्यालिसिस का अधर्म करता है, जो लाक ऑफ गवर्ननस का अधर्म करता है, वो धर्म की बात करकर इस सदन में कैसे आड़े आ सकता है, जब ये सदन इमर्जनसी की रेजिशन पास करना चाहता है, इस इमर्जनसी का अध्यक जी मुझे एक प्रसंग याद आता है, महभारत में युधिश्टर को जब अकर्मनत अग्रसित कर गई, तो वो पितामा भीष्म के पास करे, पितामा भीष्म ने युधिश्टर जी को सुशासन के कई सूत्र दी, लेकिन एक मूल मंत्र भी दिया, और वो मूल मंत् अध्यक जी धर्म तो नरेंद्र मोदी जी के ही पाले में खड़ा है, लोक तंत्र में मतदाता देवत तुल्य होता है, छे दशक में तीसरी बार लोक तंत्र में भारत के देवत तुल्य मतदाता ने विजय श्री का आशिरवाद, NDA की सरकार को नरेंद्र मोदी जी के नेत्रित्व में तिया है, कुछ दिन पहले मैंने टीवी पे देखा, विपक्ष के एक बहुत ही बड़े नेता, मीडिया के बंधुओं से, अयोध्या अध्याम से जीते हुए अपने जनप्रति निधीक का परिचे करवा रहे थे, और उन्होंने कहा, ये हैं अयोध्या के राजा, अध्यक्ष जी ये विपक्ष की राजसी मानसिक्ता को परिलक्षित करता है, अध्यक्ष जी हम तो सत्ता पक्ष में होकर भी सेवा पर्मो धर्मो वाले हैं, राश्च सर्वो परिवाले हैं, हम तो हमारे तो यशच्वी प्रधान मंत्री भी अपने आपको देश का प्रधान सेवक कहते हैं, अध्यक्ष जी हमारे तो राजा राम है, धर्म हमारा काम है, जबते तो हम मा भारती का नाम है, इसलिए तो नरेंद्र मोदी के सामने फेल बाकी सारे तमाम हैं, रिफोर्म, पुफोर्म और ट्रांसफोर्म के वर्क एठिक के साथ, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, इस मूल मंत्र को आत्म साथ करते हुए, विक्सित भारत के समकल्प को सिधी तक लेकर जाएगी, एंडिये की ये सरकार मुझे ये पूर्ण विश्वास है, लेकिन मैं साथ में ये आशा भी करती हूँ, कि ये सदन एक जोट होकर उस संकल्प को सिधी तक ले जाने में मदद अवश्य करेगा, यहाँ पे आदर्णिया हरसिम्रत कौर जी भी बैठी हैं, वो तो स्वैम इस बात की साक्षी हैं, कि सोलवी लोक सभा में तबकी माननिय विदेश मंत्री शिमिती सुश्मा स्वराज ने राष्टपती अभिभाशन के धन्यवाद प्रस्ताव के उन्मोधन के वक्त एक इच परसंट महिला आरक्षन के लिए, ताकि महिलाओं का राजनेतिक सशक्तिकरण हो सके, अध्यक्षी मेना मन प्रफुलत हो उठता ये कहते हुए, कि प्रधान मंत्री नरेंग्र मोधी जी और उनकी सरकार ने सत्रवी लोक सभा में ही ये स्वप्न हकीकत में तब्दील कर दिय अध्यक्षी, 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 अध्यक्षी लोक सभा में सुश्मा स्वराज की दी हुई ये आखें, नारी शक्ती वंदन अधिनियम को लागू होते इस सदन में देखेंगी और इस एतिहासिक पल की साक्षी बनेंगी विक्सित भारत का अगला स्तंब है किसान कल्यान, अध्यक्षी, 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 जैसे ही आई पहला सबसे बड़ा निर्णे हमारे यशश्वी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी ने लिया 9.26 करोड किसानों को 20,000 करोड रुपे ट्रांसफर करने का NDA सरकार ने किसानों की आए बढ़ाने के लिए MSP में रिकॉर्ड बरहुत्री करी है और्गानिक फार्मिंग, कोल स्टोरेज, क्रिशी आधारित उद्योग, देरी और मत्य पालंग में आधारित उद्योग को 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 भी प्रोचाहित करा गया है ग्रामीन सडक योजना के तहट 3,20,000 किलो मीटर से जादा सडके बनाई गई थे विक्सित भारत का चोथा और सबसे महतपूर्ण स्तंब है गरीब कल्यान अध्यक्ष जी प्रधान मंत्री गरीब कल्यान योजना विश्व में सबसे बड़ी समाजिक कल्यान योजना साबित हुई है इसमें 81 करोड से जादा लोगों को मुफ्त खाद्यान की सामगरी यानि मुफ्त राशन देकर मोदी जी ने खाद्य और पोशन की सुरक्षा सुनिश्चित करी है जब हम देश की अर्थ विवस्था की गाथा गाते हैं तो वो रेड़ी पत्री वालों के बिना अधूरी है नरेंद्र मोदी जी ने PM स्वन धी के तहट सक्तर लाग से जादा रेड़ी पत्री वालों यानि स्ट्रीट वेंडर्स को ग्यारा हजार करोड का रिन बिना ग्यारंटी के मुहिया करवाया है अध्यक्ष जी जिनकी ग्यारंटी कोई नहीं लेता उनकी ग्यारंटी लेते हैं नरेंद्र मोदी हर व्यक्ति का एक श्वप्न होता है कि अपनी पक्की एक छथ हो पी-end आवास ग्योजना के तहट इंडिये की सरकार ने इस खाब को हकीकत में बढ़ ला है चार करोड से जादा पक्के मकान इस देश के गरीब को दिये गए हैं और अब पी-end आवास ग्योजना के तहट तीन करोड और पक्के मकान बनाने का संकल्प लिया गया है आई उश्मान भारत के तहट पच्पन करोड से जादा लाभार्जियों को मुफ्त इलाज मिला लेकिन आने वाला जो भवेश्य है वो बहुत ही स्वईने में अध्यक्जी एक वक्त आता है हर युवा की जिन्दगी में जब उस उम्र के पड़ाव में आपके माबाप आपके बच्चे बन जाते हैं और आप अपने माबाप के माता पिता हर युवा को हर वक्त चिन्ता रहती है माबाप के इलाज की आयुश्मान भारत में सत्तर बरस के हर वरिष्ट नागरिक को और ट्रांसजेंडर कम्यूनिटी को भी इसमें लाभारतियों की श्रेडी में अब इंडिये की सरकार लाईगी कितनी राहत की बात है इस देश का युवा भी अब सास ले सकता है कि पांच लाख रुपया सालाना माबाप की हिल्थ की प्रती सरकार मुहिया करवानी वाली है पीएम सूर घर एक ऐसी फ्यूटरिस्टिक योजना है जहां पर आपके घरों के छटों पर सोलर पैनल्स लगाकर भगवान सूर नारायन की उर्जा को कि माध्यम से मुफ्त बिजली बनाई जाया और अध्यक जी मुफ्त बिजली से भी बहतर है कि वो जो बची हुई बिजली है एक्सेस बिजली आप ग्रिड पर बेच कर एक नई इंकम का सोर्श एक नया आए का सोर्श भी होगा लेकिन मोदी सरकार अलग है अध्यक जी केवल नीति निर्मान ही नहीं करती, केवल योजनाई ही नहीं बनाती, केवल उन्हें योजनाओं का लाब जन्चग तक नहीं पहुचाती, लेकिन वो लाब सुनिश्चत हो, लास्ट माईल डिलिवरी हो, उसके लिए विक्सित भारत संकल्प यात्रा भी निकालत कि अध्यक्षी मोधी की गैरणी की गाड़ी आपके दर्वाजे आती है जनता के दर्वाजे आती है सभी सरकारी योजनाएं एक ही छत के नीचे है आपको आधारकात बनाना है काउंटर वहीं है पी-म स्वार नीदी चाहिए, काउंटर वही है, आपको उज्वला ग्यास कनेक्शन चाहिए, काउंटर वही है, गुड गवर्नन्स के साथ-साथ, एकसेसिबिलिटी टू दाट गवर्न, गुड गवर्नन्स, मोधी सरकार सुनिश्चित करती है, एक अच्छी सरकार जो आए आ जुनावी जुमला बनकर रह गया था, लेकिन यशर्श्वी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने सुनिश्चित करा, पच्चीस करोड़ लोगों को मल्टी डिमेंशनल गरीबी के रेखा से उभाट, आज का दिन, एक बहुत ही महत्वपून दिन है, अध्यक जी मैं श हम वकीलों की फ्रटर्निटी में उत्साह का माहौल लाने वाली हैं, क्यूंकि एक जुलाई से भारत में भारतीय न्याई संग्था लागू हो रही है पहले के कानून, ब्रिटिश राज की गुलामी की बेडियां थे, जो हमारी न्याई प्रणाली को जकड़े हुए थे पहली बार भारत में एक ऐसी दंड प्रणाली आ रही है, जिसका धे न्याई होगा क्योंकि अध्यक्ष जी जब कोई ऐसा कानून विलाईती हुकूमत बनाती है, तो उसका उद्देश न्याई नहीं होता, उसका उद्देश दमन होता है क्योंकि वो चाहती है कि उसके हुकूमत बरकरार रही, लेकन पहली बार देश में भारत ये दंड प्रणाली आएगी, जिसका धे न्याई होगा न्याई को प्राथमिक्ता देगी और हमारे यां कहते हैं, जस्टिस डिलेड इस जस्टिस दिनाईड ये वो criminal system होगा, laws का, जो एक expediency लाईगी, एक तेजी लाईगी भारत के criminal justice system ने Community Penalty पहली बार भारत में introduced हो रही है इसका मतलब है, at the heart of these laws is not only deterrence of law and punishment, but also a sense of reformation इन सभी transformative, futuristic, path-breaking कारणों के कारण ही, भारत ने NDA की सरकार को तीसरी बार पूरा प्रहमत दिया पर अध्यक्ष जी, विपक्षी गटबंदन ऐसा प्रदर्शत करता है, जैसे की नाराइनी सेना इनके पाले में खड़ी है पर अध्यक्ष जी, इतना जरूर कहूंगी, क्रिश्न तो कर्म के कायल है, इसलिए उनका आशिरवाद तो नरेंद्र मोधी जैसे कर्मयोगी पर पुना बरसा है विपक्ष चाहे ये दिखाने का प्रयास करे कि स्वयमक्षोईनी सेना उनके पास अध्यक्ष जी, बहुत चौकाने वाली बात है कि वो विपक्ष जिसने आपात काल लगाने का अधर्म करा